राजपूत करणी सेना मूल के नेतृत्व में आज जनप्रतिनिधियों द्वारा आरक्षण को नवी सूची में डालने का विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही सांसद अनिल फिरोजिया, विधायक रामलाल मालवीय, विधायक महेश परमार का पुतला दहन करणी सेना द्वारा किया, इंगोरिया में किया गया। इंगोरिया चौपटी पर करणी सेना के अधिकारियों व कार्यकर्ताओं ने जमकर नारेबाजी की और जनप्रतिनिधियों को चेताया भी कि जनप्रतिनिधि किसी वर्ग व जाति का विशेष अधिकार नहीं है, आप सभी वर्ग व जाति के प्रतिनिधि हैं। करणी सेना मूल के कुंवर महेंद्र सिंह तहसील अध्यक्ष ने बताया कि यदि जातिगत आरक्षण को बढ़ावा देने करणी सेना मूल के कुंवर महेंद्र सिंह तहसील अध्यक्ष ने बताया कि यदि जातिगत आरक्षण को बढ़ावा देना आने वाले समय में सभी वर्ग को संघर्ष के लिए आमंत्रित करने के काम जनप्रतिनिधि कर रहे हैं, जिससे देश की एकता अखंडता को खतरा है। इससे सामान्य व पिछड़ा वर्ग पहले ही शोषण से जूझ रहा है। अगर आरक्षण को नौवीं सूची में डाल दिया जाता है तो सामान्य व पिछड़ा वर्ग का विरोध राजनीतिक पार्टियों को चुनावी मैदान में देखने को मिलेगा। विरोध प्रदर्शन में करणी सेना मूल के कई कार्यकर्ता मौजूद रहे।
आज हमने माननीय सांसद जी अनिल फिरोजा जी का और तराना विधायक महेश परमार जी का और घटिया विधायक रामलाल मालवीय जी का पुतला दहन किया है। हमने इसलिए पुतला दहन किया है कि इन लोगों ने आरक्षण की जो एक नवी सूची है, उस सूची में इन लोगों ने आवेदन दिए हैं कि यह आरक्षण ज़िंदगी भर के लिए रहना चाहिए, मगर ये ऐसा नहीं है। बाबा साहब अंबेडकर ने यह कहा था कि आरक्षण सिर्फ दस साल के लिए है, मगर कुछ राजनीतिक दलों ने इस बात को बहुत ही आगे बढ़ावा देकर यह परिस्थिति कर दी है कि आम जनता इस आरक्षण से दुखी है और हर समाज को यह आरक्षण आर्थिक आधार पर मिलना चाहिए।